नमस्कार दोस्तो, अलवर रेप केस के बारे में अपते हैं, सुना हुआ गैंग रेप जो हुआ है अलवर मेरा इस्थान में, सुना होगा कोई बड़े बात थोड़ी है, नहीं सुना तो भी कोई बड़ी बात नहीं है, जैसे में वैसे भी इतनी गैंग रेप होते रहते तो अगर चूट भी जाता है, तो कोई बड़ी बात नहीं है, तो फिर अच्छी बात है भाई, आप लाग जाग रूखे, सुनते हैं चीजों को, अलबर्मा गेंग रेप हुआ है, पांच रोगों ने मिलके एक महिला के साथ वलात्कार किया है, मरदान की दिखाई है, बहुत अगए एक-एक सच जाए, न्यूज नंबर वन, पुलिस ना अंदर स्पट कोई इंक्वारी नहीं की, कोई इंक्वारी नहीं की, क्योंकि पुलिस ना एक्स्क्यूज दिया, क्योंकि हम बिजी हैं चनाओं में, चनाओं चल रहा है इंदेस में, चनाओं आयोग का काम चल र तुम बाद में आना कि तुम बाहर वाले हो, तुम हमारे फैमली के नहीं हो, हमें इंक्वारी करें कि चुनाओ आयो के बाद, जब हमें टाइम मिलेगा, तुकि आम आदमी पुलिस के लिए देश नहीं होता, पुलिस वालों के लिए देश कौन होते हैं, पॉलिटीशियन होत होते हैं, celebrity होते हैं, business man होते हैं, पैसे वाले होते हैं, आम आदमी कोई देश नहीं है, आम आदमी सिर्फ देश के आजु बाजु पढ़ा हुआ क्या है, कच्रा, इससे रहता कुछ भी नहीं है, just our waste material, जो देश के आजु बाजु पहला हुआ है, वो है आमा आदमी, तो तो त इस वालों का excuse था, और जो सच है, news number two, बीजेपी इसको लेके तूट पड़ी, बीजेपी तूट पड़ी, बीजेपी एक दम राजस्तान में, आप पोजीशन में हैं, कैसे छोड़े हैं मौका, इतना अच्छा मौका मिला है राजनीती करने का, बड़े-बड़े नेता बा अच्छ में है, तो राजनीती तो करनी अभी कैसे भी करके, और इतना अच्छा मौका, राजनीती का नेतना अच्छा मौका कहा मिलेगा, तो बस सब के सब बीजेपी बाले टूट पड़े, इस्तीफा दो, हमें सीम मनाओ, हमाय मेप होगा, तो फिर कॉंग्रेस बालों को त ईते जाते हैं, दो तो उतनी घंडे की, तो मुदी जी ए, जैंको जी नहीं ऑफू, लेकिन एस मुद्धे पर एक भी कॉंग्रिस नेता ने घंग से बयान नी दिया, श्मधर ने तो कűशनी, फuko अजी ने बें करनाटक विदरम सभा चुनाव में दिक्कत हुईती एलक्षन के बाद में तो यह दो बजे हाई-कोर्ट गेट पर पहुंच गया थे दो बज़े, कुट खुलवाय थे लेकिन यहां पर इनके मूझ से एक सब्द नहीं निकला, अब होगा निया है, यह निया है देखे तुम्हें, यह रियल्टी तो कंडिशन जो अप्लाई लिखा ना नीचे, अब होगा निया के नीचे, उसको डं यह रियल्टी है, यह रियल्टी है, बीजे पीर कॉंगरेस दोनों की, जो हुआ अलवर गैंगरेब में, एक भी, एक भी नेता ने कॉंगरेस के बयान नीचे थिया, और बीजीब को तो खिलने का मौगाई चाहिए बस, कैसे भी करके, यह रियल्टी है, आप एक इन नहीं क वो लॉंडा लड़की को पता है, यहाँ, यहाँ पकड़े था चाती पे, चाती पे, यहाँ पकड़े था, असलिए तो यह है कि यह से लोग अपनी मम्मी को, अपनी बहन को, अपनी दीदी को, घर में भी साथ चाती पी पकड़ते होंगे, मजा आता हो ना चाती पकड़ने में एक अजीब सा फील होता होगा एक अजीब सा फील होता होगा चाती पे यहां पगड़ेता वो यहां क्यों तुम घूम रहे हो यह उसने बोला वीडियों में तेरे बाप की रोड है जो हम तुस्से पूछे भूमें यहां पे यहां पगड़ेता चाती पे जितना मेहानक व जो हुआ है उसके बारे में जितना बोलू उतना कम है और कोई भी गैंग रेप हो छोटे जोटा बड़ा बड़ा रेप रेप होता है उसमें कोई कैटेगरी नहीं होती है यह रियल्टी है कुछ बोलने का मेरा मन नहीं है चलो यार